Class ten chapter two polynomial. P x is a polynomial in x, the highest power of x in P x. यहाँ पी एक्स क्या है? पॉलिनोमियल है। पी एक्स एक इक्वेशन है जिसको हम क्या कहते हैं? पॉलिनोमियल। वो इक्वेशन कैसी भी हो सकती है, पावर जिसके ऊपर फोर भी हो सकती है, थ्री भी हो सकती है, टू भी हो सकती है, वन भी हो सकती है। तो जो इसके ऊपर हाईएस्ट पावर होती है ना, उसको क्या कहते हैं? Degree of polynomial. Highest power को कहते हैं degree of polynomial. For example four x plus two, तो इसकी पावर क्या है? एक्स की वन है, तो ये क्या कहलाएगा? इसकी डिग्री क्या होगी? वन होगी। इसकी डिग्री क्या होगी? वन होगी। तो ये कहलाएगा it is a polynomial in the variable x. Variable इसमें एक्स है जिसकी डिग्री है वन। सेकेंड एग्जाम्पल है two y square minus three y plus four, तो इसमें पावर मैक्सिमम है टू, तो इसकी डिग्री हो जाएगी टू। नेक्स्ट एग्जाम्पल है five x cube minus four x plus x minus two, तो इसमें हाईएस्ट पावर है थ्री क्योंकि एक्स के ऊपर क्यूब है, तो हाईएस्ट पावर होगी, तो वही क्या हो जाएगी? डिग्री हो जाएगी। तो इस इस पॉलिनोमियल की डिग्री हो जाएगी थ्री, इस पॉलिनोमियल की डिग्री हो जाएगी थ्री। अब पॉलिनोमियल जिसकी डिग्री होती है वन, तो उसको हम क्या कहते हैं? लीनियर पॉलिनोमियल। लीनियर पॉलिनोमियल जैसे टू एक्स माइनस थ्री। और अब ऐसा पॉलिनोमियल, ऐसा पॉलिनोमियल जिसकी डिग्री क्या हो? टू हो, यानी कि एक्स स्क्वायर लगाओ, मैक्सिमम डिग्री वो हो, तो उसको हम बोलते हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। क्वाड्रेटिक या क्वाड्रेट, इसका मतलब, इस वर्ड का मतलब ही होता है स्क्वायर। फॉर एग्जांपल इसका होता है x square plus two x plus one, ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। वाई स्क्वायर माइनस वन, ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। अब ऐसा पॉलिनोमियल जिसकी डिग्री क्या हो? थ्री, तो उसको क्या बोलते हैं? क्यूबिक पॉलिनोमियल। क्या कहेंगे उसको? Cubic polynomial. एग्जाम्पल है two minus x cube, x cube, तो ये सब क्या है? इसमें हाईएस्ट डिग्री है थ्री, हाईएस्ट पावर है थ्री, तो ये क्या कहलाएगा? Cubic polynomial. Cubic polynomial. इसका जनरल फॉर्म क्या होता है क्यूबिक पॉलिनोमियल का? इसी तरह जैसे क्यूबिक पॉलिनोमियल का ये जनरल फॉर्म अभी पढ़ेंगे हम, वैसे ही स्क्वायर यानी कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का भी होता है और लीनियर पॉलिनोमियल का भी होता है। तो जनरल फॉर्म है a x cube plus b x square plus c x plus d. यहाँ एक्स तो सब क्या है? वेरिएबल है, और ए बी सी डी ये क्या है? ये हमारे कांस्टेंट है, जो क्या होने चाहिए? वो रियल नंबर्स होने चाहिए। और यहाँ ए क्या नहीं होना चाहिए? ज़ीरो नहीं होना चाहिए। अगर ये ज़ीरो हो गया तो ये जो क्यूबिक के साथ ए मल्टीप्लाई में है तो वो पूरे ही नंबर को क्या बना देगा? ज़ीरो बना देगा। और ज़ीरो बना दिया तो ये क्यूबिक पॉलिनोमियल नहीं बन पाएगा, इसलिए ए ज़ीरो नहीं होना चाहिए यहाँ।
ए ज़ीरो नहीं होना चाहिए। अब हम एक कंसेप्ट देखेंगे कि जो ये पी एक्स होता है ना पॉलिनोमियल, मतलब ये इक्वेशन होता है सिंपल लैंग्वेज में, तो उस इक्वेशन की अगर हम वैल्यू फाइंड आउट करें, अगर हमारे को उस इक्वेशन में जैसे एक्स है, पूरी एक्स की इक्वेशन दे रखी है, एक्स हमारा वेरिएबल है, तो एक्स की वैल्यू दे रखी हो मान लो के, के यहाँ कोई भी नंबर हो सकता है, वो पुट करने पे क्या आंसर आता है वो चीज़ हमको देखनी है। तो जैसे इक्वेशन हमारे को दे रखी है यहाँ polynomial P x, x square minus three x minus four, और यहाँ एक्स की वैल्यू दे रखी है माइनस वन, तो ये एक्स की वैल्यू माइनस वन हम यहाँ एक्स, एक्स की जगह रख देंगे। तो पूरी इक्वेशन में जहाँ जहाँ एक्स है ना वहाँ माइनस वन रख के हम इस इक्वेशन को सॉल्व कर देंगे, वहाँ माइनस वन रख के हम इस इक्वेशन को सॉल्व कर देंगे। तो देखिए माइनस वन हमने पुट करा तो देखिए क्या हुआ, एक्स स्क्वायर की जगह माइनस वन का स्क्वायर हो गया, माइनस की जगह माइनस थ्री एक्स था तो थ्री मल्टीप्लाई एक्स था मतलब, तो थ्री मल्टीप्लाई एक्स की वैल्यू मतलब माइनस वन से मल्टीप्लाई होगा, और एंड में माइनस फोर था तो वो एज it is लिख लिया हमने। तो देखिए माइनस वन का स्क्वायर करा तो प्लस का वन हो गया, थ्री को माइनस वन से मल्टीप्लाई करा तो माइनस थ्री हो गया, और माइनस फोर की जगह माइनस फोर वन। जब ये ब्रैकेट आता ना तो ये प्लस प्लस माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया, तो ये प्लस का थ्री बन गया, और ये माइनस फोर की जगह माइनस फोर, प्लस का वन और थ्री जुड़ा तो क्या बन गया, फोर बन गया, और ये माइनस फोर तो था ही, और फाइनली हमारा आंसर आ गया ज़ीरो। फाइनली हमारा आंसर आ गया ज़ीरो। अब सेम इक्वेशन के लिए हमारे को एक्स की वैल्यू क्या दे रखी है, फोर दे रखी है, पहले दे रखी थी माइनस वन, हमने पुट करके देख लिया, आंसर क्या आया था ज़ीरो। अब माइनस फोर दे रखी है वैल्यू, तो माइनस फोर रखेंगे हम एक्स की जगह इसी इक्वेशन में, तो क्या आंसर आएगा। तो देखिए माइनस फोर हमने प्लेस करा तो एक्स स्क्वायर की जगह फोर का स्क्वायर, माइनस थ्री एक्स था तो three minus three into four हो जाएगा, और माइनस फोर की जगह माइनस फोर, फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन, थ्री को फोर से मल्टीप्लाई करा तो ट्वेल्व, माइनस का साइन अपनी जगह, और आखिर में माइनस फोर तो था ही। तो देखिए सिक्सटीन, ये माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया, और साइन माइनस का, तो ट्वेल्व और फोर प्लस हो गया सिक्सटीन, तो माइनस सिक्सटीन हो गया यहाँ। तो सिक्सटीन में से सिक्सटीन गया तो ज़ीरो आ गया, और ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया, हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो एस हमने जब पी, पी माइनस वन रखा, पी माइनस वन रखा तो भी ज़ीरो आया, और पी फोर रखा तो भी ज़ीरो आया। तो ये जो माइनस वन और फोर थे ये हम क्या कहलाएंगे इनको, zeros of the quadratic polynomial x square minus three x minus four. इस इक्वेशन के ये क्या है, ज़ीरोज़ है, क्योंकि इनको पुट करने पर इस इक्वेशन में आंसर क्या आ रहा है, ज़ीरो आ रहा है, इसलिए zeros of the quadratic polynomial x square minus three x minus four कहला रहे हैं। मोर जनरली और रियल नंबर के, के कोई भी नंबर हो सकता है जो हमने अभी पुट करा, is said to be a zero. वो कब ज़ीरो कहलाएगा किसी भी पॉलिनोमियल का, जब उस इक्वेशन में पुट कर दिया और वो इक्वेशन का फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा। फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा, जैसा हमने यहाँ देखा।